तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो युगांडा मेंस कबड्डी लीग का आज के दिन का भाई पहला मैच और टूर्नामेंट का फोर्टी नाइन्थ मैच जो कि खेला जाएगा superior club versus war jaguars के बीच में। अब यहाँ पर आप दोनों ही टीम्स को देखोगे ना तो दोनों ही टीम्स यहाँ पर ठीक ठाक टीम्स लग रही है। और यहाँ पर देखिए भाई दो जीएल मिनी जीएल आपको दिख रही है, एक तो चार लाख की, एक पैंतीस लाख की। अब आप अगर इन दोनों जीएल मिनी जीएल में अच्छी खासी रैंक लेकर आना चाहते हो ना तो भाई वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के फर्स्ट कमेंट में, कमेंट बॉक्स में जाओगे तो वहां पर फर्स्ट कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का एक लिंक मिलेगा, वहां से आप टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कीजिएगा। क्योंकि दोस्त जो भी हमारी फाइनल टीम होती है ना, जो भी फाइनल टीम होती है, फाइनल अपडेट होती है, वो आपको मिलती है टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल कैसे ज्वाइन करना वो मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वीडियो के फर्स्ट कमेंट में लिंक है। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट है भाई, वीडियो को लाइक नहीं करते हो आप लोग, देखिए आपके लिए कितनी मेहनत की जाती है, एक एक लाइक आप अगर कर दो ना तो भाई वो मेहनत सफल हो जाए, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दूसरी बात भाई, कल की अगर बात करें लास्ट मैच के रिजल्ट, तो वो तो भाई मैंने अभी पोस्ट नहीं किया, लेकिन उससे पहले वाले मैचेज के रिजल्ट अगर आप देखोगे ना तो अल्ट्रा क्लीन स्वीप यहाँ पर हमारे रिजल्ट गए, सिंगल हैंडेडली यहाँ पर हमने विनिंग की है। इससे ऊपर अगर आप चलोगे तो जो वुमेन्स का कबड्डी का मैच था उसमें आप देखिए रैंक पाँच हमारी, रैंक पचास हमारी, मतलब हर जगह जीएल मिनी जीएल में जलवा आपके भाई ने दिखा रखा है। और मैं बार बार आपको यही बोलता हूं कि भाई फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी, लेकिन फिर भी क्या होता है, काफ़ी लोग क्या करते हैं कि भाई वीडियो को देखते हैं बस टीम आगे स्किप कर करके लास्ट में जाके टीम लेके चले जाते हैं, फिर ये नहीं सोचते कि भाई बंदा बताने क्या आया था वो तो सुन लो यार, कम से कम अगर वीडियो देख रहे हो, पैसे आप अपने लगा रहे हो तो पैसे लगा रहे हो तो पैसे तो हिसाब से लगाओ। तो वो क्या करते हैं फिर आके कमेंट में बाद में मेरे को गाली देंगे, भाई आपकी टीम में तो दो प्लेयर नहीं खेल रहे थे। अरे भाई अगर मान लो अभी मैं टीम बना के आपको दे रहा हूं तो उसमें भाई स्टार्टिंग सेवन अभी आई नहीं है, तो मेरे को क्या पता भाई कौन प्लेयर खेलेंगे कौन प्लेयर नहीं खेलेंगे। लेकिन भाई स्टार्टिंग सेवन जैसी आ जाएगी ना तो टेलीग्राम पर आपको फाइनल अपडेट दी जाएगी, उसमें आपको फाइनल टीम दी जाएगी, वहां से अगर विन लॉस होता है तो फिर आप मतलब कुछ बोल सकते हो, अदरवाइज यार फिर अगर आप टीम ही छह प्लेयर लेके जाओगे तो सामने वाला तो सात लेके आएगा ना, तो फिर तो हारोगे ही, तो वो सीन है भाई। अब चलिए भाई ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए बात कर लेते हैं दोनों टीम्स के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे वार जैगवार्स की। आठ मैच खेले, आठ या नौ मैच खेले भाई, पांच मैच इन्होंने विन किया और बेहतरीन फॉर्म में यहाँ पर अब टीम नजर आ रही है। स्टार्टिंग में थोड़ी लड़खड़ाई थी सुपीरियर क्लब भाई, थोड़ी सी आउट ऑफ फॉर्म यहाँ पर नजर आ रही है। यहाँ पर पॉइंट टेबल भी मैं आपको दिखा दूंगा। सुपीरियर क्लब नौ मैच में से तीन मैच जीते और छह मैच हारे, बहुत ज्यादा नीचे लगे। वार जैगवार्स ने आठ मैच में से पांच मैच जीते और तीन मैच हारे, ठीक ठाक पोजीशन पर बनी हुई है, ठीक है। नंबर पांच पर है, आगे और भी ऊपर जा सकती है क्योंकि ऊपर जो टीम है उन्होंने सबने भाई मतलब आठ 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 से ज़्यादा जैसे नौ या दस मैच खेल रखे हैं। अब यहाँ पर जो देखे दोनों टीम्स की स्टार्टिंग सेवन तो भाई वो तो देखेंगे देखेंगे, लेकिन पॉइंट्स टेबल से आपको एक चीज़ पता लग गया होगा कि वार जैगुआर्स को थोड़ा सा आप फेवर करके चल सकते हो यहाँ से। तो पहले सुपीरियर क्लब की स्टार्टिंग सेवन देखेंगे, उसके बाद भाई वार जैगुआर्स की देखेंगे और चार तीन का रेशियो मिनिमम वार जैगुआर्स के फेवर में या पाँच दो का रेशियो हम यहाँ से बनाने की कोशिश करेंगे वार जैगुआर्स के फेवर में, ठीक है। अब चलिए भाई बात करते हैं स्टार्टिंग सेवन की। तो आर तुमुसुमा लगातार अच्छा कर रहा है, रेडिंग में भी कभी कभी डिफेंस में भी आपको, सॉरी डिफेंस में भी और कभी कभी रेडिंग में भी आपको पॉइंट दे रहा है, तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर्स में से एक रहेगा, जरूर से आपने अपनी टीम में ट्राई कीजिएगा। मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि दोनों ही यहाँ से एस मुटेबी और आर तुमुसुजा दोनों आपकी टीम में होने चाहिए। एक चीज मैं आपको बता दूं, दोनों में से कोई भी प्लेयर अगर सब्सटीट्यूट लिस्ट में होता है तो बिल्कुल इजीली ड्रॉप करके चलेंगे, क्योंकि सब्सटीट्यूट वाले प्लेयर है ना हमेशा आपको लॉस ही करवाएंगे 90% मैचेस में। यहां से अगर बात करें तो किम बुगवे, किम बुगवे को भाई हम तब से सपोर्ट कर रहे हैं जब से भाई इसको कोई भी टीम में नहीं ले रहा था। यहां पर मैं आपको दिखाता हूं नीचे भाई एक बार, यहां पर अट्ठारह परसेंट सिलेक्शन था, ठीक है। यहां पर भाई ग्यारह परसेंट सिलेक्शन था पहले मैच में, यहां पर भी हमारी टीम में था किम बुगवे। और इसीलिए मैं आपको बार बार एक ही चीज बोलता हूं कि फाइनल टीम भाई टेलीग्राम पर अपडेट होती है तो वहीं पर भाई फाइनल डिसीजन लिए जाते हैं, जब प्लेयर सामने वाले देखे जाते हैं इस साइड वाले, तो उस कंडीशन में तो ऐसे किम बुगवे भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। इन तीनों में से किन्हीं दो प्लेयर्स को आप यहाँ से लेकर चल सकते हो ऑलराउंडर सेक्शन में। अब देखिए एक ईजा, ये लास्ट मैच में सब्सटीट्यूट के तौर पर आया और भाई कमाल करके चला गया। अब दिक्कत क्या आती है, देखिए अब यहां पर ये लास्ट मैच में सब्सटीट्यूट के तौर पर आ गया और यहां पर भाई एक मैच और भी था, यहां पर यहां पर भी एज ए सब्सटीट्यूट ही गया था ये, ठीक है। लेकिन भाई यहां पर आप देखिए सिर्फ लास्ट के दो मिनट में आया और बत्तीस पॉइंट दिए। तो अब आप देखिए यहां पर भाई लोग इन्हें यहां पर ड्रॉप करके आए, यहां पर लोगों ने वीसी तक दिया था इसे और यहां पर लॉस करवा गया, यहां पर विनिंग करवा दी। तो दिक्कत यह है कि भाई सब्सटीट्यूट प्लेयर जो होते हैं ना वो हमेशा आपके लिए मुसीबत ही खड़ी करेंगे। तो आप एक चीज मान के चलिए कि सब्सटीट्यूट प्लेयर्स को हम अपनी टीम में नहीं लेंगे या फिर कंफर्म लेंगे, तो उस थ्योरी के साथ अगर आप चलोगे ना तो ही आप वन साइड होके टीम बना पाओगे, अदरवाइज आप खुद कंफ्यूज रह जाओगे, ठीक है। तो अगर एक ही स्टार्टिंग सेवन में रहेगा तो मैं जरूर ट्राई करूंगा, अगर सब्सटीट्यूट लिस्ट में रहेगा मैं बिल्कुल भी ट्राई नहीं करने वाला, ठीक है। और अगर ट्राई भी करूंगा सी वी सी तो बिल्कुल नहीं दूंगा, और अगर स्टार्टिंग सेवन में रहेगा तो वीसी का तगड़ा दावेदार है, ठीक है। वही अगर बात करें भाई यहाँ पर वो ससुमगेंडो की, तो इनकी अगर बात करें तो कुछ खास प्लेयर नहीं है। ऊपर एम तेन्या की बात करें तो बीच में दो तीन मैचेज में अच्छी परफॉर्मेंस आई थी, उसके बाद भाई फिर से थोड़ी सी परफॉर्मेंस डाउन है, ठीक ठाक प्लेयर है, ट्राई कर सकते हो। एस गोम स्टार्टिंग का एक मैच निकाल दो, उसके बाद कुछ नहीं किया, लगातार फ्लॉप चल रहा है, फिर भी अगर आप चाहो तो अपनी टीम में रख सकते हो। बहुत से लोगों इनको अब भी लेके जाएंगे, मैं अभी के लिए ड्रॉप करूंगा, बाकी देखते हैं। आर ससक मैटे मस्ट पिक, इवन भाई सी वी सी का सबसे सेफ ऑप्शन, और मैं तो ये बोलूंगा आप इन्हें सी वी सी में जरूर से जरूर अपनी टीम में रखिएगा।
बहुत ही बेहतरीन प्लेयर है भाई। यहाँ पर रेडिंग में तो आप मान लीजिए कि कमाल बवाल सब कुछ यही करने वाला है इनकी तरफ से। और इसके अलावा कभी कभी भाई टैकल में भी एक एक दो दो पॉइंट लेता है, जैसे लास्ट के एक मैच में एक टैकल, उससे लास्ट वाले मैच में भाई दो टैकल, मतलब हर मैच में टैकल में भी आपको अच्छा खासा जाता दिखेगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर अगर बात करें नकूबीटो की, तो नकूबीटो को आप जीएल मिनी जीएल में ट्राई कीजिएगा। अब चलिए भाई बात करते हैं वार जैगवार्स की टीम की। तो यहाँ पर देखिए जे सेसेगेंडो टीम का सबसे इंपॉर्टेंट और एकमात्र इंपॉर्टेंट प्लेयर जो मेरे को बहुत ही खतरनाक लग रहा है, आपके लिए मस्ट पिक रहेगा। डी बगुमा की बात करें तो लास्ट के दो तीन मैचेज में अच्छा खेल रहा है, ट्राई कर सकते हो GL mini GL plus small league दोनों जगह। वही अगर बात करें यहाँ पर एच नियानजी अगर स्टार्टिंग सेवन में रहेगा तो आप एक आधी टीम में ट्राई कर सकते हो। जीएल मिनी जीएल में तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आप इन्हें ट्राई कीजिएगा, बाकी स्मॉल लीग में थोड़ा रिस्की पिक रहेगा। वही अगर यहाँ पर आप देखोगे ना तो यहाँ पर आपको दिखेगा भाई ए विंसेंट, ठीक है, तो कहा गया भाई विंसेंट वो होंगे, तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। क्यों? क्योंकि देखिए लास्ट मैच में टैकल भी कर रहा है, डिफेंस भी कर रहा है, तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर यहाँ से जरूर रहने वाला है, ठीक है। तो इनको आप अपनी टीम में जरूर से जरूर ट्राई कर सकते हो। वही अगर बात करें भाई यहाँ पर डिफेंस में, तो डिफेंस में आई नगू भी मस्ट पिक रहेगा। इसके अलावा यहाँ से आई ससाली को आप ट्राई कर सकते हो। तो ये चीज़ आप, ये दो तीन प्लेयर है जिन्हें आप ट्राई कर सकते हो, जिसमें एक प्लेयर यहाँ से रहेगा भाई एम कजोबा। एम कजोबा भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, दो टैकल लास्ट मैच में किए हुए हैं। अब चलिए मैं आपको डेमो टीम बना के दिखाऊं, उससे पहले एक बार भाई मैं फिर से आपको टेलीग्राम चैनल पर लेकर चलना चाहूंगा और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि देखिए लास्ट के पाँच से दस मिनट में आपको फाइनल टीम मिलेगी। मैच से बीस मिनट पहले आपको ग्रैंड लीग की सारी टीम छः छः या पांच टीम मिनिमम आप पांच मान के चलो, पांच टीम मैं हर मैच के आपको दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ ही साथ भाई एक पैंतालीस पर जो बिग बैश का मैच है वो भी आप देख लीजिएगा, उसकी वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, तो वहां से आपको सारी चीज सुविधाएं मिलेंगी। साथ ही यहाँ पर फ्री टीम्स आपको इतने मैचेस की मिलेगी, आप यहाँ पर डेली इजीली हज़ार से दो हज़ार तीन हज़ार इजीली विन कर सकते हो। अब चलिए भाई बात करते हैं मैच के बारे में। तो यहाँ से मैं आपको टीम बना के दिखाऊंगा। तो आर तुमुसुमा को मैं अपनी टीम में यहाँ से रखूंगा, आई नगुबी को रखूंगा। नीचे अगर आप चलोगे तो भाई यहाँ से आई ससाली को अपनी टीम में रखेंगे, इसके अलावा किम बुगवे को अपनी टीम में रखेंगे, ठीक है। कजोबा को अगर आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, मैं अभी के लिए रिकमेंड नहीं करूंगा। यहाँ से अगर बात करें तो एक ईजा को अभी के लिए मैं अपनी टीम में लेकर चल रहा हूँ, बाकी फाइनल टीम जो भी रहेगी हम टेलीग्राम पर डिस्कस करेंगे। यहाँ से जय ससेगेंडो और आर ससकमेटे, ये भाई बहुत ही शानदार टीम मतलब कॉम्बिनेशन लग रहा है। और यहाँ पर एक चीज मैं आपको बता दूं कि दोनों टीम्स है ना, मतलब क्या है कि यहाँ पर देखिए फॉर्म के हिसाब से देखोगे ना कि मैच किसने ज़्यादा जीते तो वार जैगुआर्स आपको फेवरेट दिखेगी, लेकिन सुपीरियर क्लब के जो प्लेयर्स है ना वो अगर भाई अपने लेवल से थोड़ा नीचे भी खेल गए ना, मतलब लेवल के आसपास भी खेल गए, थोड़ा नीचे थोड़ा ऊपर आसपास भी खेल गए तो भी वन साइडेड विन कर जाएंगे, अपने लेवल से बहुत ज़्यादा नीचे खेल रहे हैं, दिक्कत ये आ रही है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। और बात करें अगर सी वी सी की तो no doubt captain V C R Sasang Mete और जे ससगेंडो रहेंगे। इसके अलावा एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर एक ईजा खेलता तो आप इसे भी वीसी ट्राई कर सकते हो, ये मैं आपको रिकमेंडेशन दे रहा हूँ। बाकी फाइनल टीम जो भी रहेगी मैं आपको टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा। अभी के लिए आप इसी टीम को फाइनल मानकर खेल सकते हो। कोई भी अगर चेंजमेंट होता है, कुछ भी अगर अपडेट आती है तो वो मैं आपको टेलीग्राम पर जरूर से बताने वाला हूँ। टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कीजिएगा। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।